तो अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे, चलो गया ना रिकॉर्डिंग, कि पिछले क्लास में हम लोग ने देखा था उसके आगे की गतिविधियां अब हम लोग देखेंगे। तो कल आप लोग को जो सिखाया गया था वह नंबर सिस्टम के बारे में और ये सारे चीज की कहानी बताया गया था कि कौन कौन नंबर है और integers पर ला करके आपको छोड़ दिया गया था। आज उसके हम आगे की काम करेंगे। कल आइडेंटिटी का मतलब समझाए थे, सब लोग को पता है ना आइडेंटिटी मतलब। आइडेंटिटी का अर्थ होता है ना बदलेंगे। जैसे अगर फाइव में, अगर हम फाइव में जीरो को ऐड करेंगे या जीरो में हम फाइव को ऐड करेंगे, फाइव न होगा। यानी एडिटिव आइडेंटिटी, आइडेंटिटी दो टाइप का होता है, एक होता है एडिटिव आइडेंटिटी, दूसरा होता है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। जवाब दे सकते हैं, जल्दी जल्दी बताइए, आइडेंटिटी कितने टाइप का होता है, जल्दी बताइए।
Sir two type.
कौन कौन?
सर एक मल्टीप्लिकेटिव।
एक एडिटिव, यहां पर लिखेंगे आइडेंटिटी दो टाइप का, एक एडिटिव और दूसरा मल्टीप्लिकेटिव। कितने टाइप का जल्दी बताइए अभिनव जी, नैतिक राज जी, अनुष्का जी, आइडेंटिटी कितने टाइप का होगा? आइडेंटिटी का मतलब आपका a plus zero या जीरो प्लस ए बराबर क्या होगा? ए। जीरो एक ऐसी नंबर है जिसे जोड़ने पर कोई इफेक्ट नहीं होता है। जैसे तुम्हारे पास फाइव हंड्रेड रुपीज है, मैंने जीरो रुपया दे दिया, कितना हो गया जल्दी बताओ? फाइव हंड्रेड। बोलो यस या नो? तो एडिटिव, Additive identity किसको कहा जाता है?
Yes sir.
जीरो को। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी किसको कहा जाता है? वन को। किसको कहा जाता है? यानी फाइव में वन से मल्टीप्लाई किया, क्या हो गया? फाइव। और वन में फाइव से मल्टीप्लाई किया तब भी क्या हो गया? यानी वन एक ऐसी नंबर है जिससे मल्टीप्लिकेशन करने से कोई तरह का इफेक्ट नहीं होता है। कोई दिक्कत? यानी वन इंटू फाइव और फाइव इंटू वन। यानी सब लोग जल्दी जल्दी जवाब दे कि आइडेंटिटी एलिमेंट कितने होते हैं, कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप का। कितने टाइप का? एक एडिटिव और दूसरा मल्टीप्लिकेटिव। फिर से बताओ अनुष्का जी, अभिनव जी, नैतिक राज जी,
Addition और मल्टीप्लिकेटिव.
वेरी गुड। अब जब आइडेंटिटी दो टाइप का हुआ तो इनवर्स भी दो टाइप का होगा। इनवर्स भी कितने टाइप का होगा जल्दी बताओ? दो टाइप का, एक एडिटिव इनवर्स और दूसरा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। पढ़ाएंगे मैथमेटिक्स, बनेगा हिंदी और इंग्लिश। फिर से बताओ क्या होगा, जल्दी बताओ। अनुष्का जी, अभिनव जी, नैतिक राज जी, पढ़ाएंगे मैथमेटिक्स और जवाब सॉल्व होगा किसका? हिंदी और इंग्लिश। इनवर्स का मतलब क्या होता है इंग्लिश में? हिंदी में होता है विलोम, हिंदी में होता है, और इंग्लिश में क्या होता है? एंटो।
ऑपोजिट.
आज सीख जाओगे, सब सीख जाओगे। जैसे कोई हैप्पी है, क्या है, यानी खुश है, पॉजिटिव थिंकिंग है। बोलो कुछ घर में हो जाता है तो क्या हो जाता है, दुखी हो जाता है कि नहीं हो जाता है? अब बोलो ना भाई, है तो आज सीख जाओगे। क्लियर है ना? तो इनवर्स कितने टाइप का होता है जल्दी बताइए अभिनव जी। ए, एक को हम बोलेंगे एडिटिव इनवर्स और दूसरा को हम बोलेंगे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स।
Sir two type.
बोलो यस या नो? यानी एक में ऐड करने से जीरो आ जाए, क्या आ जाए, और दूसरा में मल्टीप्लाई करने से वन आ जाए।
Yes sir.
कोई दिक्कत? तो बताओ मेरे भाई बहनों, अगर यहां पर फाइव है, क्या है, फाइव में हम क्या जोड़ेंगे ताकि जीरो हो जाए? तो क्या बोलोगे? माइनस फाइव। क्या बोलोगे? जीरो हो गया कि नहीं? जल्दी बताओ। <clears throat> माइनस टू में क्या जोड़ेंगे कि जीरो हो जाए? Plus two. उधर से आवाज नहीं आ रहा, सब लोग जवाब दो यार फटाफट फट, क्योंकि यही तो फैसिलिटी है बाबा का कि जूम पर क्लास लेते हैं, यूट्यूब पर उसी को डालते हैं। अब बताओ माइनस थ्री का क्या होगा Anushka ji?
Plus three.
Plus three. और प्लस थ्री का क्या होगा Abhinav ji?
Sir minus three.
Very good. तो हम समझते हैं कि एडिटिव इनवर्स क्या है। बोलो बोलो, क्लियर है?
Yes sir.
अब देखना है कि उसको वन लाना है, क्या लाना है, क्या लाना है?
Yes sir.
अब यहां पर ये फाइव है, क्या है जल्दी बताओ? फाइव है, यानी हम फाइव में क्या से मल्टीप्लाई करें ताकि वन हो जाए?
तो क्या बोलोगे? वन बाई बोलो, वन आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? बताओ सिक्स का, जल्दी जल्दी बोलो, one by one by six का सिक्स। आवाज आ रहा सब लोग को? यानी इन, इनवर्स कितने टाइप का होता है जल्दी बताओ।
Yes sir.
अब तुम लोग को एक अच्छा मजाक लग रहा होगा कि सर मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं और हिंदी इंग्लिश बन जाता है, क्यों?
Sir दो।
तब बताओ घोड़ा का विलोम शब्द क्या है? घोड़ा का नहीं पता है? अरे घोड़ा भी ढोने का काम करता है और गधा भी ढोने का काम करता है, हॉर्स एंड एस। लेकिन इसका स्पीड ज्यादा होता है, इसका स्पीड कम होता है। बोलो यस या नो? इसलिए घोड़ा का, घोड़ा का विलोम शब्द क्या होता है?
Yes sir.
गधा। क्या होता है? अब समझ में आया? चलो बताओ, शांत है तो पॉजिटिव थिंकिंग है। आदमी बोला कीप साइलेंट, सब आदमी शांत है, पॉजिटिव। मास्टर बड़ा का दिक्कत करता है। तो क्या हो जाएगा इसका उल्टा क्या हो जाएगा जल्दी बताओ अभिनव? अशांत। क्या हो जाएगा जल्दी बताओ? अशांत। क्या हो जाएगा? समझ में आ रहा है? बोलो। यानी कुछ विलोम शब्द ऐसे होते हैं जो पॉजिटिव को निगेटिव करते हैं, और कुछ विलोम शब्द होते हैं जो रेसिप्रोकल करते हैं।
Yes.
क्या करते हैं? यही आगे चल के वेरिएशन में काम देगा। क्या में देगा? वेरिएशन दो टाइप का होता है, एक डायरेक्ट क्या होता है और दूसरा होता है इनडायरेक्ट। समझ में आया? कोई दिक्कत? अगर हमारे बढ़ने से उसकी मान बढ़ता है तो उसको हम डायरेक्ट वेरिएशन कहते हैं। क्या कहते हैं? हमारा बढ़ने से वो घटे या घटने से वो बढ़े तो उसको क्या बोलते हैं? इनडायरेक्ट बोलते हैं। बोलो। यानी जब SCIENCE तुम लोग पढ़ोगे तो ग्रेविटेशनल रूल पढ़ोगे तो यहाँ पर फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एम वन एम टू का। फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और फोर्स इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इनवर्सली हमने कहा है डिस्टेंस स्क्वायर का, इसका डिस्टेंस स्क्वायर। यानी एक जगह बैठा हुआ है अनुष्का जी, दूसरा जगह अभिनव जी बैठा हुआ है, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहा है। क्या कर रहा है? तो इसका भी कुछ मास होगा, अनुष्का जी का भी कुछ मास होगा और अभिनव जी का भी मास होगा। तो जो फोर्स काम करेगा डायरेक्टली करेगा, अभी मान लिया जाए कि इसको 40 केजी वेट है और ये 30 केजी है, बोलो तो फोर्स इसके अनुसार लगेगा। लेकिन यहाँ पर हैवी बढ़ा दिया जाए, हमको बैठा दिया जाए, तो हम अकेले हैं 120 केजी, कितना है? और यहाँ पर एक 150 केजी का बैठा देंगे, बोलो तो फोर्स बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बोलो अनुष्का जी बताइए, अभिनव जी, नैतिक राज जी, समझ गया? यानी फोर्स जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एम वन एम टू का। मास बढ़ेगा, मास तो फोर्स बढ़ेगा, बोलो यस या नो? और उसका Distance, क्या डिस्टेंस?
Yes sir.
पहले एक यहाँ बैठाया हुआ था, यहाँ बैठा हुआ था, डिस्टेंस इतना लगा, बोलो यस या नो? अब यहाँ ऐसे हो गया, बोलो करने आया। तो यह डिस्टेंस को आर से इंडिकेट किया गया है, कैसे किया गया है? वह इनवर्सली होता है, क्या होता है? तो उसको हम वन बाई लिखते हैं। क्या लिखते हैं? वन बाई। क्या लिखते हैं? पढ़ने आ गया सब लोग को, एक बार फिर से बताइए, अनुष्का जी, अभिनव जी, नैतिक राज जी, या जो भी बाद में वीडियो देखेंगे सारे लोग, क्लियर हो गया?
Yes sir.
अब हम बात करेंगे कि यहाँ integers आ गया। अब हम integers का addition पहले हम स्टेप से करेंगे। क्या से करेंगे? स्टेप से। क्या से? अब यहाँ पर जो है आपको ऐसे खड़ा हो जाना है, इधर राइट है, इधर क्या है जल्दी बताओ, और इधर क्या है लेफ्ट। जब तुम्हें प्लस स्टेप होगा तो राइट की ओर जाओगे, बोलो यस या नो? यहाँ पर प्लस टू का मतलब क्या हुआ? अगर तुम यहाँ जीरो है और ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, सिक्स है, seven, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. Suppose कीजिए अनुष्का जी आप यहाँ हैं और हमने कहा फाइव स्टेप और चलो, प्लस कर दिया, मतलब राइट की ओर चलो। किसके तरफ चलो? बोलो अभिनव जी, समझ में आ रहा? तो क्या कहोगे? वन स्टेप, क्या बोलोगे? टू स्टेप, बोलो three step, four step, five step. कहाँ पहुँच गया, कहाँ रीच हो गया? सेवन पर। कहाँ हो गया? यानी यहाँ पर टू प्लस फाइव इक्वल क्या हो गया?
लेकिन यही अगर अभिनव जी रहता टू माइनस थ्री, तो इसको कैसे पढ़ते हैं? Two left three step, step left three step, क्या हो जाएगा जल्दी बताओ। यहां ये टू है, है? वन स्टेप बोलो, फिर टू स्टेप थ्री स्टेप, कहां पहुंच गया?
Minus one.
माइनस। यानी आपको जो सीखना है वो स्टेप सीखना है। क्योंकि देखिए इसमें CBSE का विद्यार्थी बैठ सकते हैं, आपका हिंदी मीडियम का कोई भी बोर्ड बैठ सकते हैं, जैसे बिहार बोर्ड, जैक बोर्ड यानी झारखंड वाले, या आईसीएसई बोर्ड का बैठ सकते हैं, या कोई भी यूनिवर्सिटी बने जो है से अगर बोर्ड का विद्यार्थी बैठेंगे, उसके जो integers में जो रियल में सीखना है वो उनको सीखना है स्टेप। क्या सीखना है? चाहे वो CBSE का बोर्ड हो या आईसीएसई बोर्ड का हो या जैक का हो, बिहार बोर्ड हो, कुछ भी हो, क्या सीखना है? स्टेप। स्टेप होता है दो टाइप का, एक राइट और दूसरा लेफ्ट। कभी कभी पापा मम्मी के साथ जाते हो, आगे आगे निकल जाते हो, क्या बोलते हैं? थोड़ा आगे निकल के लेफ्ट करना पड़ेगा। बोलो ऐसा नो, बोलो नहीं यार, ये तो होता ही होता है ना, ये तो होता ही है। नहीं जाना है तुमको यहां और तुम पहुंच गया यहां, पीछे रिटर्न होना का गड़ी होगा। मतलब राइट का मतलब हुआ प्लस और लेफ्ट का मतलब क्या हुआ? माइनस। अब इस पर हम लोग कोई बुक का पार्टिकुलर नहीं करेंगे, बल्कि आपकी सारी बुक पार्टिकुलर आपसे बनेगा, इस बात की हम गारंटी देते हैं। यह सारी बुक बनेगा, आपको केवल स्टेप सीखना है। क्या सीखना है? प्लस मतलब राइट, माइनस मतलब लेफ्ट। बोलो यस या नो? अभिनव जी सीख गए सब लोग? अनुष्का जी, नैतिक राज जी, क्या सीखना है जल्दी बताओ।
Yes sir.
integers में केवल सिखाना है स्टेप। क्या सिखाना है? स्टेप दो टाइप का होता है, प्लस माइनस। प्लस का मतलब राइट, माइनस का मतलब कोई दिक्कत, प्लस का मतलब माइनस का मतलब।
Left. Right.
लेकिन कभी-कभी तुम यहां पर सोचो कि यह जानना जरूरी है कि आपका डायरेक्शन कैसा है।
Left.
जैसे देखो, प्लस का मतलब अप हो जाएगा, माइनस का मतलब क्या हो जाएगा? डाउन हो जाएगा। लेकिन आपको कभी-कभी और डाउन भी जो है आपका प्लस का काम करेगा। क्या काम करेगा? जब तुम्हें नीचे ही जाना है, क्या जाना है? नीचे जाना है। बोलो यस है नो? क्या जाना है? नीचे जाना है। तो ये तुम्हारे लिए पॉजिटिव हो गया, तुम्हारे लिए क्या हो गया? अब ऊपर तुम्हारे लिए क्या हो गया जल्दी बताओ? निगेटिव। बोलो यस नो? कोई कहते हैं ना कि सर हमको डांटे, बहुत तकलीफ लग गया।
आपकी थॉट है ना, आपकी विचार है, सैंपल टेस्टिंग आपके ऊपर है। अगर आप हमारे पॉजिटिव में सोचते हैं तो सर आपको भलाई के लिए डांटे, पॉजिटिव थिंकिंग, बोलो यस नो है। सर बड़ा खड़ूस है, ऐसे ही डांटते रहते हैं, तो निगेटिव थिंकिंग। <clears throat> तुम्हारा विचार पर निर्भर करेगा। क्या निर्भर करेगा? आपकी थॉट पर निर्भर करेगा कि आप उसको कैसे ले रहे हैं। बोलो अभिनव जी, बात समझ में आया? बोलो।
Yes sir.
जनरली लोग का विचार है कि ये हमारा ओरिजिन है, ये हमारा क्या है, तो ये राइट है और ये वाला क्या है, लेफ्ट। बोलो यस या नो? बोलो। अगर हम मनी कमाने के लिए सोचेंगे, मनी कमाने के लिए सोचेंगे तो ये हमारा है कि जितना मनी आए उतने फायदा होगा।
Yes sir.
बोलो यस या नो? बोलो, क्लियर है ना?
Yes sir.
लेकिन मेरे दोस्तों कर्ज के बारे में सोचो, बताओ कौन इंसान अच्छा है जिसके पास एक इंसान के पास एक लाख कर्ज है और दूसरे इंसान के पास दस लाख कर्ज है? बोलो कौन अच्छा है? एक लाख वाला अच्छा है। बोलो है कि नहीं है? बोलो है कि नहीं है? वो तो निर्भर करता है ना कि आप कैसे सोच रहे हैं।
Yes.
बोलो बोलो भाई। नहीं, जैसे मैं तो किन्हीं के बारे में नहीं बोल सकता हूं, लेकिन बहुत आदमी बैसाखी दे दी, चीज को समझिए। आपको कोई चीज आप प्रश्न पूछे, कोई सोल्यूशन ही आपको दे दे, नहीं, आपका थ्योरी उसको समझा देना है। क्या समझा देना है? अच्छा, दूसरा टाइप का क्वेश्चन क्या हो सकता है? अभी टेम्परेचर की बात चल रहा है, किसकी बात चल रहा है? मैं जमशेदपुर गया था, उस दिन जमशेदपुर की टेम्परेचर 44 था। आज मैं पटना में हूं, आज की मैक्सिमम टेम्परेचर जो है वह 39 पहुंचा है। क्या पहुंचा है? अब इसको हम नंबर लाइन पर दिखाना चाहें, बोलो दिखा देंगे कि नहीं? तो बताओ, अब बताओ कि गर्मी ज्यादा पटना पर आ या जमशेदपुर पर आ? जमशेदपुर पर आ, बोलो पर आ ना।
Jamshed.
उसके बाद मैं आसनसोल गया, क्या गया? आसनसोल गया, वहां पर तो 46 पहुंच गया था। क्या पहुंच गया था? अब बताओ टेम्परेचर कहां हो गया? अगर इसी विचार में हम शिमला चले जाते, क्या चले जाते? तब तो एसी की जरूरत नहीं ना पड़ता। बोलो ऐसा नो? यानी कोई भी ऑथर अगर सोचेगा तो इस पर क्वेश्चन सोचेगा कि नहीं सोचेगा? बोलो यस या नो? बोलो। चाहे वो एनसीईआरटी किताब हो या CBSE वाले हो या आईसीएसई वाले हो, तो टेम्परेचर पर भी सोचा जा सकता है। बोलो यस या नो?
बोलो।
Yes sir.
यानी जो विद्यार्थी यानी जो वीडियो हमारा देखेंगे तो ये आपको कह सकते हैं कि पहला जो चैप्टर में जो क्वेश्चन बनेगा स्टेप पे बनेगा, और दूसरा यहाँ पर क्वेश्चन जो बनेगा वह टेम्परेचर पर बन सकता है। क्या पर बन सकता है? टेम्परेचर पर। अभी हमारे पास दो तीसरी क्वेश्चन जो यहाँ पर पूछा जा सकता है वो माइंड इसका कैसा काम कर रहा है। बोलो यस नो। तुम लोग मंकी को देखा है? बोलो।
Yes sir.
अच्छा, उसको बिस्कुट वगैरह भी सब लोग खिलाया होगा। अच्छा, Monkey को आप कोई पेड़ पर चढ़ते देखे हैं?
Yes sir.
चढ़ते देखे हैं? और फिसलने वाला हो, यानी चीखना हो, फिसले फिसले नहीं, तो आदमी पहले चढ़ेगा फिर फिसलेगा, फिर ताकत लगाएगा, फिर चढ़ेगा, फिर फिसलेगा।
Yes sir.
अरे चढ़ा तो प्लस, चढ़ा तो क्या हो गया प्लस, और फिसल गया तो माइनस। अच्छा, फ्रॉक सब लोग देखा है? अभिनव जी फ्रॉक देखे?
Sir. Yes sir.
हाँ देखे हैं। और मतलब बहुत जगह देखे, मैं आसनसोल शहर में देखा कि सबके घर में कुआँ है जिससे पानी निकलती है। पानी निकलती है, एक तो बोरिंग से निकलती है ना, और एक गड्ढा खन करके उसमें पानी के लिए, है ना। अच्छा चलो देखो तुम लोग एक स्टेप ये भी वाला पर क्वेश्चन है। बेसिकली तुम लोग का माउस जो है ऐसे राइट पर क्वेश्चन है। क्या पर क्वेश्चन है? राइट पर क्वेश्चन है। लेकिन मैं इसको बदल देता हूं फ्रॉग पे और मंकी पे। बोलो क्या पर मैं बदलू, जल्दी बताओ। दोनों पर बदल देता हूं क्योंकि मुझे सिखाना है, हमें कोई पार्टिकुलर बुक नहीं बनाना है। अगर किसी क्वेश्चन के किसी को प्रॉब्लम रहेगा आप व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं, हमारे ऐप पर भेज सकते हैं। आपकी जो है नेक्स्ट वीडियो में उसको हम पूरा क्लियर कर देंगे कि आपकी क्वेश्चन ये था और इसकी जवाब ये है। बोलो क्लियर है, समझ गए? तो अब यहां पर देखेंगे कि एक मंकी है, क्या है जल्दी बताओ। मंकी क्या है? और एक बार में है ना तीन फीट चढ़ता है। कितना फीट चढ़ता है जल्दी बताओ। और थक जाने के बाद दो फीट फिसल जाता है। दो फीट, दो फीट। अच्छा बताओ टेन फीट चढ़ना रहेगा तो कितना मिनट लगेगा उसको?
Sir ten minute.
गलत जवाब है, हमें बहुत तकलीफ हुआ। देखिए फर्स्ट में वह तीन स्टेप पे बताना है, स्टेप पहले बताओ। पहला में तीन फीट चढ़ा, बोलो यस या नो। अगला में दो फीट फिसल गया, बोलो।
Yes sir.
फिर तीन फीट चढ़ा, दो फीट फिसल गया, बोलो यार ए, बदमाशी करता है। दो फीट फिसल गया, फिर तीन फीट चढ़ा, दो फीट फिसल गया, फिर तीन फीट चढ़ा, दो फीट फिसल गया, एक दो तीन चार, फिर हो गया, फिर हो गया, तो एक दो तीन चार पांच छह, और ये हो गया। अगला तीन फीट जैसे ही चढ़ा तो टेन फीट हो गया ना, और जब चढ़ जाएगा तो फिसलेगा क्या? बोलो, this is the logic, this is the. तो कितना स्टेप लगा गिनो? आठ स्टेप लगा ना, आठ दिन लगा ना, एक दिन बोलो एक फीट हुआ। जैसे दिन भर में तीन फीट चारा और रात में दो फीट फिसल गया, एक दिन लगा। फिर नेक्स्ट दिन तीन फीट चारा, दो फीट फिसल गया, फिर तीन फीट चारा, दो फीट फिसल गया, फिर तीन फीट चारा, दो फीट फिसल गया, फिर तीन फीट चारा, दो फीट चार गया, ऐसे ऐसे सात फीट सात दिन हुआ। अगला दिन ऊपर चढ़ जाएगा तो फिसलेगा। बोलो अनुष्का जी, ये बात समझ में आया? अभिनव जी,
Yes
Yes sir.
यही अगर टाइम पर होता, क्या पर होता? टाइम पर, कि फर्स्ट मिनट में चेहरा जैसे देखोगे, उसको कहा जाता है नशाखोर। क्या कहा जाता है? नशाखोर। इस पर एस सी वर्मा साहब ने अपने फिजिक्स में लिखे हैं, हमारे सेवन क्लास का बच्चा बना देगा। क्या लिखे हैं पता है? एक पियाक आदमी, एक समझिए, एक नशाखोर आदमी, एक ये एस सी वर्मा साहब के बुक में लिखा हुआ है, यहां से चलना, यहां पी करके चलना चालू किया, चलना पहला मिनट में सुना कि जाएंगे घर, पांच फीट चाह रहा। फिर अगला मिनट में बोला ना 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 भाई, पत्नी बहुत डांटेगी, पत्नी बहुत डांटेगी। तो फर्स्ट मिनट में हुआ, बोलो, तो यहां पर दो फीट फिसल गया, बोलो अगला मिनट में दो मिनट, दो, दो फीट क्या हो गया, फिसल गया। फिर तीसरा मिनट में फिर पांच फीट चारा, बोलो यस या नो। और चौथा मिनट में फिर दो फीट फिसल गया।
बोलो भाई, आ रहा सब लोगों को समझ में? बोलो।
Yes sir.
और पता है उसको यहाँ जो घर है, बोलो ना, उसको यहाँ जो घर है वो 38 फीट पर है। कितना पर है जल्दी बताओ, तो बताओ कितना मिनट में पहुंचेगा? तो देखो अगर ये दो मिनट का टाइम खर्च करता है तो तीन फीट चढ़ता है। कितना चढ़ता है? तीन फीट। और ऐसे ऐसे ग्यारह स्टेप लेगा तो थर्टी थ्री फीट चढ़ जाएगा। बोलो। और जैसे ही बरहमा स्टेप मारेगा तो उसकी पत्नी हाथ पकड़ लेगा, अब बोले अब कहां तो फिसलेगा। बोलो यस है ना? है? तो यहां पर इलेवन इंटू टू करेगा तो ये ट्वेंटी टू हो गया। बोलो। और अगला मिनट में जैसे ही पांच मिनट में थर्टी एट उसका पत्नी हाथ पकड़ लेगा तो पीछे खींचेगा। नहीं देखता प्रियंका आदमी का, अगर मेरी फोटो आप लोग देखते हैं तो बोले आज मैं घर अच्छा ना नहीं आएगा, फिर रिटर्न होता है, रिटर्न होता है कि नहीं होता है? फिर बोलता है आएंगे जाएंगे, फिर जाता है पीछे जाता है, जाता कि नहीं जाता? तो ये सारे क्वेश्चन आपको एक राइट पर दिया हुआ है। क्या आप इस टाइप के क्वेश्चन आप लोग बना देंगे? बोलो। अब यहां पर जो है राइट और बिल्ली की कहानी भी हो सकता है। क्या हो सकता है? यानी दो आदमी का मेल कैसे हो सकता है? आप लोग कभी-कभी टहलने जाते होंगे नानी जी के साथ, नाना जी के साथ, या दादा दादी के साथ। बोलो ऐसा ना। तो किन्हीं का स्टेप बड़ा होता है, किन्हीं का स्टेप छोटा होता है। बोलो ऐसा नो। बोलो, समझ में आ रहा है? अभिनव जी, अनुष्का जी, नैतिक राज जी, सब लोग को समझ में आ रहा है क्वेश्चन कैसे कैसे रहेगा? है?
Yes sir.
जिनकी पैर जितनी बड़ा होगा उतने स्टेप उनका बड़ा होगा। बोलो ऐसा नो। है? होगा कि नहीं होगा? तो दोनों का मेल होगा कि नहीं होगा? मेल होगा कि नहीं होगा? तो जिनका स्टेप बड़ा होगा उनको कम चलना पड़ेगा, और जिनकी स्टेप छोटा होगा उनको ज्यादा चलना पड़ेगा। बोलो यस या नो? मेल हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बोलो। तो ये सारी बातें को करते हुए आप लोग का ये जो चैप्टर है integers का, वो सब लोग बना लेंगे। और मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि चाहे आप जो भी बोर्ड का हो, CBSE सॉरी एनसीईआरटी का किताब जरूर बनाएं। गूगल का जमाना है, या कहेंगे तो हम लोग अपने ऐप पर उसको लोड कर देंगे। आप एनसीईआरटी किताब को जरूर बनाएं और जो भी आपके पास है बुक बनाएं, और आपकी प्रॉब्लम होता है तो वहां पर आप डालें, आपकी सॉल्यूशन मिल जाएगा। ऐसे अगर इतना कंसेप्ट आप जानते हैं तो आपका दिमाग विकसित हो गया कि स्टेप क्या कहता है, कितना स्टेप लगेगा, कब पॉजिटिव होता है और कब क्या होता है, निगेटिव होता है। और यहां पर ध्यान में रखना है कि आपको यह भी ध्यान में रखना होता है कि अगर कोई जहां पर स्थान पर पहुंच जाएगा वहां से वह रिटर्न नहीं होगा। यह बात को क्लियर करना है। बोलो, सब लोग को आगे करने बाबू।
तो फिर से हम लोग कल मिलेंगे और ये वीडियो लोड हो जाएगा। आप लोग वीडियो अपना यूट्यूब पर भी इसको देखेंगे तो दोबारा रिवीजन करने की आपको मौका मिल जाएगा कि आप दोबारा इस चीज को कर सकते हैं। और यूट्यूब पर एक कल इसी टाइम पर आपका लोड होगा, एक दिन के बाद यूट्यूब पर लोड होता है और यूट्यूब पर आप उसको देख सकते हैं, लेकिन उन्हीं को दिखेगा जो हमारे ज्वाइन बटन को लिए हैं। तो ज्वाइन बटन को ले लिया जाए सब लोग को, क्योंकि ज्वाइन बटन लेने से आपको वहां पर दिखेगा। दूसरा आपका जो है ऐप की फैसिलिटी मिल जाएगा, आप जो क्वेश्चन भेजेंगे मुझे दिखेगा, हम जो उसका आंसर बना के भेजेंगे आपको दिखेगा। और तीसरा क्या है कि आपको जो होमवर्क दे, देंगे वो दिखेगा। तो आप लोग 89 वाला सब लोग अपना ले लेंगे, अगर <clears throat> कोई दिक्कत नहीं एक दो दिन में भी ले सकते हैं, लेकिन ले लेना सब लोग को जरूरी है। उससे आप यहाँ का मेंबरशिप आपको मिल जाएगा और आपको बहुत अच्छा होगा। अनुष्का जी सब बात समझ में आ गया?
Sir
Yes.
अभिनव जी, नैतिक राज जी, अभिनव जी समझ में आ गया?
यस सर. Sir पहले ही ज्वाइन करा दिए थे पापा।
ठीक है, अच्छा कोई दिक्कत नहीं है। जैसे देखिए वो आपकी वो हम लोग देख लेंगे।